हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। तो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज मैं जो बुनाई डिज़ाइन लेकर आई हूँ बहुत ही आसान और बहुत ही खूबसूरत है। तो ये दो सिलाइयाँ मैंने उल्टा उल्टा बेस रो जो हमारी होती है ना बॉर्डर, उसको मैंने बना लिया है। अब इसके ऊपर से हम फर्स्ट और राइट साइड से यहाँ से अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे, रिपीट पैटर्न। तो फ्रेंड्स, अगर आप आसान सा पैटर्न बनाना चाह रहे हैं, कोई बहुत ही उल्टा सीधा फंदों में, तो बहुत ही आसान सा पैटर्न है, आप इसको बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। उल्टा और सीधा बुनाई करना है दोनों साइडों से, बहुत खूबसूरत बनकर आता है। फ्रेंड्स, इसमें दोनों साइडों से सीधा सीधा ही बुनाई करना है और ये पैटर्न हमारा दो दो फंदों में बनेगा। तो इसमें हमें इस तरह से two plus two, two plus two, two plus two, इस तरह से सारे फंदे ले लेने हैं। किसी भी प्रोडक्ट में अप्लाई करने के लिए टू मल्टीपल के फंदों में आप इसे डालेंगे तो सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट और राइट साइड से पैटर्न अपना। तो आप अगर मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो, मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, बेल बटन आल ज़रूर दबाइएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे हम जब फर्स्ट और राइट साइड से स्टार्ट करेंगे इसमें पैटर्न में, तो आप एक फंदा एक्स्ट्रा वाला इस स्टिच कर लीजिएगा या फिर आपको इसको स्लिप कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, पूरा वीडियो देखिएगा, फुल वॉच करिएगा, तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज आपको समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे चार सिलाइयाँ मैं आपको बताऊंगी तो आपको समझ में आ जाएगा। दो दो सिलाइयों का पैटर्न है। तो यहाँ पे हम एक फंदा स्लिप कर लिया हमने। अब यहाँ दो फंदों में हम पैटर्न बनाएंगे। तो एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा हमने सीधा बना लिया। अब जो अगला फंदा है ना, और ये जो नीचे दिख रहा है, तो वहाँ यहाँ से हमें नई बुनाई करना है। ये यहाँ से नीचे वाले होल से यहाँ से ऐसे एक फंदा सीधा बनाएंगे और इस फंदे को हम ऐसे स्लिप करेंगे। यही दो फंदे हमें ना बार बार रिपीट करने हैं। फिर वही रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे और ये नीचे वाला जो फंदा है ना, ऊपर वाले में नहीं, नीचे वाले में एक फंदा सीधा बनाएंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर वही रिपीट करेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और ये नीचे वाले फंदे में ऐसे सीधा बनाएंगे और इसको स्लिप कर लेंगे। फिर हम एक फंदा सीधा बनाएंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स, यही हमारे दो फंदे बार बार फर्स्ट रो रिपीट होंगे। एक फंदा सीधा बनाया ना, अब ये जो नीचे वाला होल है वहाँ से एक फंदा सीधा बनाएंगे, ये इस तरह से सीधा बनाएंगे और ये वाला फंदा स्लिप करेंगे। अब यहाँ पे फिर से वही हम रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे।
एक फंदा सीधा बनाएँगे। अब नीचे वाले फंदे से ऐसे एक फंदा सीधा बनाएँगे और एक फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर यही नीचे वाले होल से निकालेंगे एक फंदा और एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा हम सीधा बनाएँगे, फिर नीचे वाले होल से एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। फ्रेंड्स फिर यहाँ पे वही रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे और नीचे वाले फंदे से अगले फंदे में एक फंदा बनाएँगे और एक फंदा फर्स्ट रो में ऐसे ही रिपीट करेंगे, एक फंदा फिर सीधा बनाएँगे। अब दूसरे फंदे में नीचे वाले फंदे से एक एक्स्ट्रा लूप्स निकालेंगे और ये वाला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर वही दो फंदे बनाएँगे, एक फंदा सीधा और ये नीचे वाले फंदे में ना यहाँ से हमें एक एक्स्ट्रा लूप्स निकालना है इस तरह से, और अगले फंदे में फंदे को स्लिप कर लेना है, फिर लास्ट में इस स्टिच को सीधा बनाएंगे। अब हम यहाँ पे रॉन्ग साइड सेकेंड रो में आ गए हैं, तो सेकेंड रो में ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, एक फंदा स्लिप करेंगे, ऐसे ही एक फंदा स्लिप करेंगे। अब धागा पीछे करेंगे। अब दोनों साइडों से हमारा सीधा सीधा ही बुनाई होगा। तो ये दो फंदे जो हमने बनाए हैं ना, एक मेन फंदा और एक हमने लूप से निकाला है, तो इन दोनों को बैक लुक से ऐसे सीधा बनाएंगे और एक फंदा जो हमने सीधा बनाया था ना, इसको भी रॉन्ग साइड से सीधा ही बनाएंगे, सारे फंदे सीधे ही बुनेंगे। अब यही जो एक फंदा हमने एक्स्ट्रा निकाला था, इसको दो का एक करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। फिर ऐसे ही बैक लुक से दो फंदों का एक करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर दो फंदों का एक करेंगे। ऐसे सारे फंदे हम रिपीट कर लेंगे फ्रेंड्स, एक दो फंदों का एक करेंगे, ये देखिए रॉन्ग साइड से ऐसे ही बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर वही एक दो फंदों को एक करेंगे, फिर से एक फंदा सीधा बनाएंगे। फिर यहाँ पे इन दो फंदों को ऐसे बैक लुक से करना है, दो फंदों का एक, फिर एक फंदा सीधा, फिर दो फंदों को बैक लुक से ऐसे दो फंदों को बैक लुक से सीधा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर बैक लुक से ऐसे दो फंदों का एक करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे, फिर से एक फंदा सीधा, फिर दो फंदों का एक करेंगे, फिर से एक सीधा फंदा ऐसे बनाएंगे। धागा अपनी साइड, ये उल्टा है ना, उल्टी साइड, तो ऐसे उल्टा स्टिच कर लेंगे। अब आते हैं राइट साइड से, ये दो सिलाइयाँ हमने कंप्लीट कर ली। तो ये दो सिलाइयाँ जो हमने बनाई हैं ना, अब यही इसके ऊपर रिपीट करेंगे, लेकिन यहाँ पे हमें पैटर्न चेंज कर देना है। तो एक फंदा हम बनाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे फ्रेंड्स। अब यहाँ पे पहले हमने एक फंदा सीधा बनाया था, अब यहाँ सीधा नहीं बनाएँगे, यहाँ पे ऐसे नीचे वाले फंदे से ना होल से एक फंदा सीधा बुनेंगे एक्स्ट्रा लूप्स। अब ये फंदा स्लिप करेंगे। अब जहाँ पे हमने दो फंदा इससे पहले बनाया था ना, तो अब वहाँ एक फंदा सीधा बनाएँगे। बस यही यहाँ पे हमें चेंज कर देना है। अब इस फंदे को ऐसे एक एक्स्ट्रा लूप्स निकालेंगे नीचे वाले फंदे से और एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर नीचे वाले होल से एक फंदा सीधा स्लिप, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएँगे। और ये फंदा जो दो फंदों का एक किया था ना, एक एक किया था, इसको ऐसे नीचे से एक एक्स्ट्रा लूप से निकालेंगे, आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे, फिर यहाँ पे हम एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर नीचे वाले होल से एक फंदा एक्स्ट्रा लूप्स निकालेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा। अब यही ना हमें बार बार रिपीट करना है, बस यहाँ पे पैटर्न हमारा चेंज होता रहेगा हर दो सिलाइयों पे। पैटर्न बहुत खूबसूरत बनकर आता है। अगर आप बिगिनर्स हैं तो इसको आसानी से बना सकते हैं और आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा क्योंकि बहुत ही छोटा छोटा पैटर्न है, खूबसूरत सा, बहुत ही प्यारा लगने वाला है। अगर आप बच्चों के sweater में अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर अप्लाई करिएगा क्योंकि बहुत ही खूबसूरत लगेगा। लास्ट में एक फंदा सीधा और एक फंदा इसको भी सीधा बना लेते हैं क्योंकि ये राइट साइड है, स्टिच को सीधा बुन लिया, ये देखिए। अब इसके ऊपर जब हम पैटर्न रिपीट करेंगे ना तब अच्छे से आपको दिखेगा, बहुत खूबसूरत लगेगा बनने के बाद। अब यहाँ पे फोर रो बुनेंगे तो फोर रो बस वही सेकेंड रो की तरह ही बनाना है। रॉन्ग साइड से जितनी भी सिलाइयाँ बनेंगी ऐसे ही बनेंगी। एक फंदा जो सीधा बनाएँगे तो एक फंदा बुनेंगे और एक फंदे में जो दो फंदा बनाया है ना इनको एक साथ ऐसे बैक लुक से एक कर लेंगे। सारे फंदे बस यही ऐसे ही रिपीट करते जाएँगे। दो फंदों का एक करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर दो फंदों का एक करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएँगे। फ्रेंड्स यही हम बार बार रिपीट करेंगे दो सिलाइयाँ ऐसे ही। तो फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, आप लोग लाइक नहीं करते हो यार। अब यहाँ पे ना सारे फंदे ऐसे बैक लुक से दो फंदों का एक करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर यहाँ पे दो फंदों का एक करेंगे और एक फंदा सीधा, फिर दो फंदों का एक करेंगे। इसको हमें बैक लुक से ही करना है इस तरह। और एक फंदा सीधा, फिर दो फंदों का एक करेंगे और एक फंदा सीधा, फिर दो फंदों का एक करेंगे। धागा अपनी साइड, ये उल्टी साइड है ना, तो एक फंदा हम स्टिच को उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ना, फोर रो हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे पैटर्न हमारा चेंज हो गया था, ये देखिए ये पैटर्न हमारा बहुत खूबसूरत बनकर आएगा। एक बार पैटर्न यहाँ बनेगा और एक बार पैटर्न यहाँ बनेगा, फिर इसके ऊपर पैटर्न इसके बीच में बनेगा। अगला पैटर्न भी मैं आपको रिपीट करके दिखा देती हूँ। जैसे हमने फर्स्ट रो बनाया था ना, वही फिर से हम रिपीट करेंगे। एक फंदा स्लिप करेंगे। पहले हमने एक फंदा सीधा बनाया था ना फर्स्ट रो में, तो वही हम यहाँ पे रिपीट कर देंगे। और यहाँ पे एक फंदा नीचे वाले होल से एक्स्ट्रा लूप्स निकालेंगे, इसको स्लिप करेंगे। यही दो फंदे बार बार रिपीट करने हैं। रॉन्ग साइड से सारे फंदे सीधे बुनने हैं, जितनी भी सिलाइयाँ हैं, तो यही हम बार बार रिपीट करेंगे। यहाँ पे हमने बनाकर रख लिया है, देखिए कितना खूबसूरत बनकर आया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही छोटा छोटा पैटर्न और बहुत खूबसूरत। तो फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को आप ट्राई ज़रूर कीजिए, क्योंकि क्योंकि बहुत ही छोटा बहुत खूबसूरत लग रहा है बनने के बाद। ये देखिए बहुत ही छोटा छोटा पैटर्न दो दो फंदों में। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका, तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक और वीडियो में मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video.